अस्सलाम वालेकुम। बहत्तर घंटे बाकी हैं पाकिस्तान के अंदर आठ फरवरी को होने वाले इलेक्शन का। पाकिस्तान की तमाम आवाम जो है वो बड़ी बेसब्री के साथ इंतजार कर रही है। वो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, कोई भी कारकुन हो, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से उसका ताल्लुक हो, वो इस दिन आठ फरवरी का बड़ी शिद्दत से इंतजार कर रहा है, क्योंकि ये वो दिन था जो लास्ट ईयर पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन होने थे, वो पोस्टपोन होते हैं। पोस्टपोन होते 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 जनवरी में इलेक्शन तय पाए थे, जनवरी की डेट चेंज होती है और आठ फरवरी जो है उसको दिन मुकर्रर कर दिया जाता है कि ये काजी साहब ने लिख दिया कि अब ये पत्थर पर लकीर हो गई कि आठ जनवरी को इलेक्शन होंगे ही होंगे। पाकिस्तान के अंदर बढ़ती हुई दहशतगर्दी से बार बार हर किसी को ये लगा कि अब के इलेक्शन रुका, अब के इलेक्शन गया, लेकिन बहत्तर घंटे सिर्फ रह गए हैं। पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन होने जा रहे हैं। ऑल दो के पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी भी हो रही है, पॉलिटिकल पार्टीज के जो कारकुनान हैं वो भी अपनी जानों से जा रहे हैं, दहशतगर्दी के वाकयात मुसलसल हो रहे हैं। पाकिस्तान के जो है वो पुलिस स्टेशन के ऊपर हमला किया जाता है और वहां पर ग्यारह जो हमारे पुलिस एहलकार हैं वो शहादत नोश करते हैं। तो साथ साथ सब कुछ हो रहा है। पाकिस्तान के अंदर जो काजी फायज ईसा ने एक पत्थर पर लकीर लगाई थी, उस पत्थर की लकीर को कायम रखने के लिए आठ फरवरी को इलेक्शन होने जा रहे हैं। अब आठ फरवरी को इलेक्शन तो होने जा रहे हैं, उस आठ फरवरी के दिन को, उस इलेक्शन डे को सक्सेसफुल कैसे बनाया जा सकता है, इसके ऊपर बहस बहुत जरूरी है। आप लोग राइट टाइम पे निकलें, पाकिस्तान में जिसको वोट देना है उसकी साइड पे खड़े हों, जो निशान हो वो आपको पता होना चाहिए, वोट कास्ट कैसे करना है वो आपको पता होना चाहिए। अंदर जाकर आपने वोट पर निशान लगाना है, निशान पर निशान लगाना है या खाने में आपने निशान लगाना है, ये जानना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। ये बेसिक इंफॉर्मेशन आपके पास होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब आप अंदर पहली दफ़ा कोई वोट अपना कास्ट करने जा रहे हैं, जो यंग जनरेशन है स्पेशली जो अपनी ज़िंदगी का पहला वोट कास्ट करने जा रहा हो, वो ये ज़रूर मेक श्योर करें कि जब पोलिंग स्टेशन के अंदर दाखिल हूं, वहां पर राइट इंफॉर्मेशन पर्ची लेते वक्त ही आप उनसे पूछें कि आपको वोट या आपको खुद बेसिक इंफॉर्मेशन जो है गूगल पे सर्च करके पता होनी चाहिए। अगर आप किसी पे ट्रस्ट इश्यूज हैं, आपको पता है कि पोलिंग स्टेशन पर आपको गुमराह किया जा सकता है, तो आप घर में बैठे हुए भी फ्यू मिनट्स में ये इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि आपको वोट कैसे कास्ट करना है। अब उसके बाद जो है आपको सबसे मेजर जरूरी काम, वोट कास्ट करने से भी ज्यादा जरूरी काम, आपको अपने घरों से निकलना होगा। घरों से निकलकर आपको वहां पर खड़े रहना होगा। मेक श्योर कीजिएगा कि पांच साल पाकिस्तान के बारे, इलेक्शंस के बारे में रोने से बेहतर है पांच घंटे रो लें।
वो लोग जो हर वक्त ये बात करते हैं कि जी पाकिस्तान में चोरों को जो है पार्लियामेंट में जगह मिल जाती है, करप्ट लोगों को पार्लियामेंट में जगह मिल जाती है क्योंकि ये हमारे अवामी नुमाइंदे नहीं हैं, तो जनाब ये सिर्फ एक ही वजह से होता है, आपका अपना कंफर्ट जोन छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। क्योंकि आप पाकिस्तानी घर में इसलिए बैठे रह जाते हैं कि आज छुट्टी का दिन है, वोट क्यों देने जाएं, अरे एंजॉय करते हैं, चलो पार्टी करते हैं, चलो बर्थडे मनाते हैं, चलो शादी में चले जाते हैं, चलो घर में बैठ के फिल्म देखते हैं। पांच साल आपने फिर रोते रहना कि ओहो काश मैं घर से निकला होता, काश मैंने जाके वोट दिया होता। तो मैं आप लोगों के लिए एक सिंपल से टिप सजेस्ट कर रही हूं कि पांच साल रोने की बजाय अपने पांच घंटे रो लीजिएगा, अपने साथ अपने फोन की बैटरी चार्ज रखिएगा, ठीक है। एक्स्ट्रा अगर किसी के पास पावर बैंक है तो वो भी साथ रख लीजिएगा, पानी की बोतल साथ रख लीजिएगा, क्रिस्प के पैकेट साथ रख लीजिएगा। अगर आप हेल्थ डाइट कॉन्शियस हैं तो कुछ फ्रूट रख लीजिएगा, कुछ हेल्दी चीजें अपने पास रख लीजिएगा, कुछ नट्स अपने पास रख लीजिएगा। ये मैं सब कुछ इसलिए कह रही हूं क्योंकि हो सकता है पाकिस्तान की बहुत बड़ी तादाद जो है इलेक्शन डे वाले दिन इलेक्शन डालने के लिए, वोट डालने के लिए निकल जाए। अब जब पाकिस्तान के बहुत मैसिव जो कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि पाकिस्तानी बहुत शिद्दत के साथ जो इंतजार कर रहे थे आठ फरवरी का, उस दिन पाकिस्तानी बहुत शिद्दत के साथ घर से निकलेंगे वोट डालने के लिए। तो अगर पाकिस्तानी पूरी शिद्दत के साथ वोट डालने के लिए घर से निकलेंगे तो फिर आप मेक श्योर कीजिएगा कि आपके पास खाने के लिए कुछ हो, आपके पास पीने के लिए भी पानी हो, आपके पास क्रिस्प हो, फ्रूट हो या डाइट की कोई भी चीजें ऐसी जो आप वहां पर पांच छह घंटे अगर आपको क्यू में भी खड़ा रहना पड़ता है तो आपके पास वो तमाम चीजें हों। पावर बैंक, अपना फोन चार्ज कर लीजिएगा, फोन पे खड़े होकर गेमें खेल लीजिएगा। अगर गेमें नहीं खेलनी तो उस वक्त अपनी सराउंडिंग में खड़े होकर वीडियोस बना लीजिएगा, क्योंकि वो तमाम मवाद आपके काम आएगा। बाद में अगर आपका कैंडिडेट हार जाता है या उसको हरवा दिया जाता है तो वो तमाम विजुअल जो आप लोगों ने अपने फोनों में महफूज करके रखे होंगे, बाद वो बाद में उसको सोशल मीडिया के ऊपर यूज किया जा सकता है। सो लिहाजा बार बार मैं आपको एक ही बात कह रही हूं, पांच साल रोने से बेहतर है पांच घंटे आठ फरवरी को रो लें, लाइनों में खड़े हो जाएं। अब खुदारा उस दिन ये ना आप कहिएगा आ हम नहीं जाते, अरे ये तो छुट्टी का दिन है, चलो फिल्म लगा लो, फिल्म देख ले, चलो दोस्तों के घर चले जाओ, चलो बर्थडे पार्टी पे चलते हैं, चलो बीच पे घूमने चलते हैं, चलो मरी चलते हैं। आप अब ऐसे ना कीजिएगा। उस दिन आपका छुट्टी इसलिए दी जा रही है क्योंकि उस दिन पाकिस्तान का कौमी दिन है, कौमी फरीजा है, वोट डालना, वो आपने डालना है। वरना फिर पांच साल रोइएगा मत कि आहा मैं तो गया ही नहीं, मैंने तो वोट डाला ही नहीं, काश मैं चला जाता, काश मैं पांच साल रोने की बजाय मैं पांच घंटे लाइन में खड़ा हो जाता तो आज मुझे रोना ना पड़ता। तो लिहाजा पाकिस्तानियों, पांच साल रोने से बेहतर है पांच घंटे रो लीजिएगा। पावर बैंक साथ रख लीजिएगा, खाने की चीजें साथ रख लीजिएगा, पीने के लिए पानी भी साथ रख लीजिएगा, ठीक है, फोन चार्ज कर लीजिएगा। अगर आप डाइट और हेल्थ कॉन्शियस हैं तो खाने के लिए हेल्दी चीजें पास रख लीजिएगा, लेकिन घर से जरूर निकलिएगा और वोट डालिएगा। दूसरी बात, अपने कैंडिडेट का निशान आपको पता होना चाहिए। अपने कैंडिडेट के कैंप के बाहर ही खड़े रहिएगा, पर्ची भी उसी से कटवाइएगा और उसके बाद मेक श्योर कीजिएगा कि आप अपना वोट जाया ना करें। आप पांच मिनट गूगल पर सर्च करके वोट डालने का सही तरीका समझ लीजिएगा। और अगर आपके घर के कुछ ऐसे अफराद हैं जिनको वोट डालने में प्रॉब्लम है या उनको सिंबल का नहीं पता, आप अपने बड़ों को गाइड कर दीजिएगा कि ये ये आपके हलके के कैंडिडेट का निशान है और आपने उसके ऊपर मोहर जिस तरह से according to law election commission ने तरीका बताया है उसके अकॉर्डिंग वोट डाल दीजिएगा। और दूसरी बात, वोट डालकर घर मत चले जाइएगा, थोड़ी देर अपने वोट पर पहरा भी दे लीजिएगा, क्योंकि ये इलेक्शन दिन में भी डाका डाला जा सकता है। तो लिहाजा वोट डालने के बाद थोड़ा सा सब्र कर लीजिएगा। अपने वहां पर जो आपके जो भी वो जो नुमाइंदे मुकर्रर किए हुए होते हैं वो पर्ची ले चुके हूं, वो सब कुछ कर चुके हूं। उसके बाद जब पूरी तरह से तसल्ली कर लें, अपने फोन पे वीडियोस कैप्चर कर लें, तमाम जो भी आपके सराउंडिंग में कुछ चीजें हो रही हों उसको अपने कैमरे की आंख में महफूज कर लीजिएगा। कल कला को काम आएगा, क्योंकि हमारे इलेक्शन कमीशन ने ये साफ लफ्जों में कह दिया है कि पाकिस्तान के आठ फरवरी के होने वाले इलेक्शंस के रिजल्ट में कि किस वक्त होंगे हम उसके बारे में कुछ नहीं कह सकते, कि देर सवेर हो सकती है। उस देर सवेर के पेश नजर आपको तमाम जो काम है वो दुरुस्त तरीके से कर लीजिएगा। और अगर उसके बावजूद आप अगर बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तानी वोट देने के लिए निकले तो आप मेरी बात लिख कर रख लें, आपको कोई शिकस्त नहीं दे सकेगा। फिर आपकी मर्जी के खिलाफ कोई शख्स पार्लियामेंट में जा भी नहीं सकेगा। और दूसरी बात मैं यहां पर बहुत ही जो है फर्मली बिलीव के साथ आपको बताने जा रही हूं। पाकिस्तानी मुझसे हमेशा एक बात पूछते हैं, कौन जीतेगा, कौन जीतेगा? आठ फरवरी, मैंने बहुत पहले लिखा था कि पाकिस्तानी दुआ करें कि आठ फरवरी को इलेक्शन हो जाएं। आठ फरवरी पाकिस्तान की अवाम का दिन है। जो प्लूटो जो स्टार होता है वो पाकिस्तान के अपने घर में है, यानी कि प्लूटो जो है वो अवाम को रिप्रेजेंट करता है। तो प्लूटो अपने बादशाहत अपने फर्स्ट हाउस में है। पाकिस्तानियों, उस दिन आपका दिन है, आप जो चाहेंगे वैसा होगा। पाकिस्तानियों, जस्ट मार्क my words, अगर आप वोट डालने निकलेंगे आपका वोट रिटर्न में आपका नुमाइंदा पार्लियामेंट में जाएगा, जाएगा, जाएगा।
अब दूसरी बात, पाकिस्तान के अंदर मैंने बहुत पहले से कहा था कि पाकिस्तान के अंदर फ्रेश ब्लड आएगा पार्लियामेंट के अंदर, नए चेहरे बहुत बड़ी तादाद में जो है पाकिस्तान की पार्लियामेंट का हिस्सा बनेंगे। ये भी मेरी लिखी हुई बात और कही हुई बात सच साबित होगी। दूसरा, इलेक्शन हो जाते हैं, रिजल्ट नौ को आता है, दस को आता है, पंद्रह को आता है, मुझे उससे कोई गर्ज नहीं है। पाकिस्तान के अंदर दो इदारे आपस में टकराने जा रहे हैं, बस उस पर भी नजर रखिएगा कि वो अदारे कब क्यों टकराएंगे और उसकी वजह क्या होगी। ये भी मैं वक्त से पहले आपके ये स्टोरी ब्रेक करके जा रही हूं। इसलिए ब्रेक कर रही हूं क्योंकि मेरी बताई हुई स्टोरी जो मैंने 15 जैन को अपना एक व्लॉग करके मैंने उसमें बहुत स्पेसिफिकली बता दिया था कि पाकिस्तानियों अभी इमरान खान की मुश्किलें कम नहीं हुई हैं, अभी इमरान खान को जितनी भी सजाएं आप समझ सोच के बैठे हुए हैं, अभी 9 मई के अंदर इमरान खान को सजाएं दी जाएंगी, अभी 9 मई में इमरान खान को गिरफ्त में लिया जाएगा। 9 मई के ऊपर इमरान खान साहब को हो सकता है कि फांसी की सजा भी दी जाए। मैं बहुत पहले से कह रही हूं कि इमरान खान को ये तमाम चीजें होंगी, और अगर आप लोग 8 फरवरी को जो इमरान खान के चाहने वाले हैं अगर बाहर नहीं निकले तो यकीन माने इमरान खान को पाकिस्तान के होने वाले इलेक्शंस के बाद फांसी की सजा भी दी जाएगी। पहले आप नहीं निकले तो इमरान खान को सजाएं हो गई, अब अगर आप 8 फरवरी को नहीं निकलेंगे तो इमरान खान को फांसी की सजा भी अनाउंस कर दी जाएगी। सो अभी भी वक्त है, अभी भी आपके पास चांस है, अभी भी आपके पास मौका है कि बाहर निकलें, अपने कैंडिडेट को वोट डालें, रोना धोना छोड़ के अपनी लग्जरी थोड़ी देर के लिए हटाकर कि हम लाइन में खड़े होंगे, हमें एम्बेरसमेंट होगी, हम पाकिस्तान के अंदर लाइनों में खड़े होने के लिए पैदा नहीं हुए हैं। तो पाकिस्तानियों आपको चेंज लाने के लिए अपनी लग्जरी लाइफ छोड़ के चंद घंटों के लिए लाइनों में लगना पड़ेगा, वरना फिर यही लोग जिनको आप नहीं चाहते कि वो पार्लियामेंट के अंदर हों, वो पार्लियामेंट के अंदर होंगे और आप पार्लियामेंट से बाहर बैठे हुए सिर्फ और सिर्फ रो रहे होंगे। तो 8 फरवरी रोने का नहीं है, बाहर निकलकर अपने मुखालिफीन को रुलाने का है। वही बात फिर कह रही हूं, 5 साल रोने से 5 घंटे रो लेना बेहतर है। सब पाकिस्तानी है सारे के सारे, निकलिएगा बाहर, वोट दीजिएगा, शेर को देना है शेर को दीजिएगा, तीर को देना है तीर को दीजिएगा, पतंग को देना है पतंग को दीजिएगा। इमरान खान का नाम लेवा कोई भी निशान हो उसको वोट देना होगा, लेकिन वोट जरूर दीजिएगा। किताब को वोट देना है किताब को दीजिएगा, जिसको वोट देना है, लेकिन उसके लिए शर्त एक ही है, घर से अपनी आराम छोड़कर पाँच छह घंटों के लिए लाइन में लगना पड़ेगा। और पाकिस्तान के अंदर बदलने का दिन है, जो आप असल तब्दीली की राह तक रहे थे, वो आठ फरवरी का दिन है। पाकिस्तान की अवाम का दिन है और आप लोग निकलेंगे और पाकिस्तान के अंदर आपकी मर्जी के लोग पार्लियामेंट के अंदर होंगे। पाकिस्तान जो पीटीआई है वो सरप्राइज देने जा रही है और वह सरप्राइज जो है वो बड़ा इंटरेस्टिंग है और वो बड़े बड़ों के छक्के छुड़ा देगा। आ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इमरान खान की पार्टी के आज़ाद उम्मीदवार होंगे वो इलेक्शन डे से फौरन बाद एक ऐसी पार्टी में ज्वाइन करने जा रहे हैं जो आप सबको थ्रिल कर देगी, जो आप सबको सरप्राइज कर देगी। और उस शख्स के बारे में मैं सिर्फ इतना ही बताऊंगी जिनकी वो जिनके साथ वो इल्हाक करने जा रहे हैं, मैं उसके बारे में बहुत कुछ लिख चुकी हुई हूँ। मैं भी थोड़ा सा सस्पेंस जो है वो रहने देती हूँ, वो इसलिए रहने देती हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इंट्रा पार्टी के इलेक्शन पोस्टपोन कर दी, कर दिए जाते हैं उसके पीछे भी एक रीजन थी, क्योंकि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़कर एक ऐसी शख्सियत को ज्वाइन करने जा रही हैं जो खुद का प्राइम मिनिस्टर भी इनका होगा और पाकिस्तान के अंदर नून लीग के लिए मुश्किलें खड़ी कर देगा कि नून लीग हुकूमत ना बना पाए। सो जो ऑप्शन जो दिए जा रहे हैं पाकिस्तानियों वो बड़े इंटरेस्टिंग हैं। पीटीआई वालों ने प्लान सी डी ई भी तैयार कर लिया और उसमें सबसे बड़ा झटका ये देने जा रहे हैं कि उन्होंने एक पार्टी में इलेक्शन डे के फौरन बाद अपना ऐलान जारी कर देंगे और वो ऐलान सुनते ही आप लोगों को जितना बड़ा करंट का झटका लगने जा रहा है उसकी मिसाल तो अभी वेरी रिसेंट हिस्ट्री में नहीं मिलेगी आपको, क्योंकि वो होगा इमरान खान का असली सरप्राइज कि इमरान खान कैसे पाकिस्तान के इलेक्शन से बाहर रहकर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन से बाहर रहकर अपने मुखालफीन को कैसे चारों शाने चित करेगी और इसके पीछे हमारी पाकिस्तान की रियासत जो है वह भरपूर तरीके से सपोर्ट करेगी। पाकिस्तान की जो रियासत है वो उनके इस अमल को इंडोर्स करेगी, पाकिस्तान की रियासत जो है उनके इस कदम को एक्नॉलेज करेगी और भरपूर तरीके से तआवुन भी दिया जाएगा। क्योंकि पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन की एक स्टेटमेंट जो उन्होंने हालिया दौर पर दी थी कि पाकिस्तान के अंदर अगर इंडिपेंडेंट जो कैंडिडेट हैं वो जीत कर अगर बहुत बड़ी तादाद में आ जाते हैं तो वो अपना प्राइम मिनिस्टर भी ला सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट ऐसे ही नहीं दिया गया था मेरे पाकिस्तानियों। तो बस एक बार बार लास्ट में फिर जाने से पहले मैं ये बात कर देती हूं कि आठ फरवरी को बाहर निकलिएगा, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर आपका भी लाया जा सकता है, प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कैंडिडेट भी ला सकते हैं। उसके लिए सिर्फ और सिर्फ पाँच साल रोने से बेहतर है पाँच घंटे रो लीजिएगा। सरप्राइज जो इमरान खान ने कहा था वो असल सरप्राइज आपको नाइन्थ मई को ही पता चल जाएगा, बल्कि हो सकता है कि आठ फरवरी को मिड नाइट से पहले पहले ही अनाउंस कर दिया जाए। अगर आठ मई को, सॉरी, आठ फरवरी को ही इलेक्शन मेजॉरिटी में अनाउंस कर दिए जाते हैं और पता चल जाता है कि आज़ाद कैंडिडेट इस तादाद में जीत गए हैं, तो आपको नौ मई से पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो नुमाइंदे हैं वो बता देंगे कि वो किन पार्टी के साथ इल्हाक करने जा रहे हैं। क्या वो पी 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 है या वो पी है? मैं बस इतने तक ही रुक जाती हूँ, मैं इससे आगे नहीं जाती हूँ। मगर पाकिस्तानियों, खेल है वो बड़े दिलचस्प मरहले में दाखिल हो चुका हुआ है। ये वो राज है कि मैं भी नहीं चाहूंगी कि जिन लोगों ने इतना अच्छा तरीके से मैनेज करके छुपा के रखा हुआ है उसको मैं भी आ, जो है बस्ट आउट करके आप लोगों की प्लानिंग फेल नहीं करना चाहती। मैं चाहती हूँ कि आप लोगों ने जो भी प्लानिंग की हुई है वो सक्सेसफुल रहे, क्योंकि अल्टीमेटली पाकिस्तान की आवाम की जीत होनी चाहिए। पाकिस्तान की आवाम जिसको भी वोट दे उसको पार्लियामेंट का हिस्सा बनना चाहिए। टिल तक आठ फरवरी का इंतजार कीजिएगा, सिर्फ बहत्तर घंटे बाकी हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद।